तो अभी हमारी फ़्लाइट टेक ऑफ हो चुकी है न्यू दिल्ली से और अब हम निकल रहे हैं लंदन की ओर। तो थोड़े ही टाइम बाद, पाँच छः घंटे बाद हम जर्मनी के ऊपर आ गए, मतलब जर्मनी से हम फ्लाई करते करते लंदन जाएंगे। और लाइक बहुत ही मज़ा आया, सफ़र बहुत ही ज़बरदस्त था। तो आफ्टर तीन चार घंटे के बाद हम पहुंच गए लंदन एयरपोर्ट पे, हैथ्रो। और यहाँ से हम मतलब पूरा ही एंजॉय करने वाला हूँ मैं पूरा ये एयरपोर्ट, क्योंकि <laughs> अनफॉर्चुनेट मुझे नौ घंटे का यहाँ पे मेरा लेओवर है कनाडा के लिए। सो, यहाँ पे मुझे नेक्स्ट टर्मिनल में जाना पड़ा क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ यहाँ पे मैं नहीं रुक सकता था। तो जाते जाते मैंने ये बहुत ही ज़बरदस्त सुंदर नज़ारा देखा। यहाँ पे सारी ही ब्रिटिश एयरवेज़ की फ़्लाइट है।
So we are in a gate A, Heathrow airport. अब आप देखो कितनी सारी भीड़ है। हम नम टर्मिनल देख लेते हैं यहाँ से। यहाँ से भी जल्दी से जाके टर्मिनल देख लेते हैं कहाँ पे।
आप लोगों को पता ना हो तो मैं बता दूं, मेरे पास कोई भी यूके का वीज़ा नहीं है, पर लकीली मुझे यहाँ का यूके का ट्रांस ट्रांजिट वीज़ा भी मिल गया है। जस्ट मैं इमिग्रेशन लाइन में खड़ा रहा, मैंने बोला रिस्क, मैंने सोचा रिस्क ले लेते हैं और लकीली बाय लक मुझे ये मिल गया है। अभी मैं जाने वाला हूँ लंदन पूरा ही घूमने।
पहले तो ये लोग क्या करते हैं, इंडियन पासपोर्ट देके देख के हमें ऐसे डराते हैं। मतलब सिक्योरिटी मुझे बोल रहा था कि आपको नहीं मिलेगा, ऐसा हो सकता है, बट मैंने सोचा अभी कनाडा का वीज़ा है, ठीक है, तो और मेरा होल्ड भी था सिर्फ नौ नौ आवर का लेओवर है। मैंने सोचा एक बार ट्राई कर लेता हूँ। तो इमिग्रेशन ऑफिसर ने जस्ट क्वेश्चंस पूछे मुझे कि क्या करना चाहते हो, क्यों जाना चाहते हो। मैंने बोला बस यूके में जो लंदन है वो एक्सप्लोर करना है फॉर जस्ट फोर आवर्स, बस नथिंग एल्स। तो उन्होंने uh, पूछा कि पेरेंट्स क्या करते हैं, कितनी फ़ीस भरी है, कनाडा क्यों जा रहे हो, क्या कोर्स है। मैंने बोला कि artificial intelligence and machine learning में है ये। उन्होंने बोला ओके ओके। वो फिर उन्होंने बीच में तो बोला कि हम आपका पासपोर्ट यहाँ रखेंगे, आप जाओ। फिर उनको उन्होंने किसी और से पूछा तो दे दिया, पासपोर्ट भी वापस दे दिया और बोला कि आप जाओ, घूम सकते हो। तो <laughs> एग्जैक्टली ऐसा सोचा नहीं था, पर <laughs> तुरंत ही उन्होंने वीज़ा दे दिया। ये मेरा फ्रेंड भी है, ये मना कर रहा था, ये मुझे फ़्लाइट में साथ में मिला था, तो इसको भी मेरे साथ ही मिल गए।
Terminals two, three.
Welcome aboard this. This is the train to Shenfield via Stratford. Next station, Ealing Broadway. And National Rail Services.
तो यहाँ पे हम पहुँच गए बकिंघम पैलेस जाने की ओर और, और थोड़ी ही देर में like after one one kilometre of walk हम पहुँच जाएंगे बकिंघम पैलेस के ओर। तो धीरे धीरे हम लोग चल रहे थे और यहाँ की जो ठंड है वो बहुत ही मुझे पसंद आई, क्योंकि एक्चुअल में यहाँ पे समर चल रहा था, पर like as a I am from Gujarat, so हमारे लिए यहाँ का विंटर बोल सकते हैं।
वाह
बट हल्की हल्की सी ठंडी आ रही थी और मतलब एक सनलाइट भी थी, तो अलग ही मज़ा था।
लागे છે હો કઈ।
यहाँ पे मैंने आके स्क्विरल देखी और यहाँ की बहुत बड़ी स्क्विरल थी, लाइक इंडिया में जो होती है ना वो बहुत ही छोटी होती है इसके सामने बोल सकते हैं। तो बट जैसे हम बोलते हैं इंडिया की बात ही अलग है। तो लाइक थोड़े ही वॉक करने के बाद मैंने यहाँ पे देखा ये पेड़ था यहाँ पे अलग, जैसे हमारे यहाँ पे आते हैं मतलब जो ट्रीज़ जिसमें ऐसे कांटे कांटे लगे होते हैं वैसे सेम था। तो लाइक अभी यहाँ से मैं जा रहा था तभी मुझे सामने की ओर ही दिख गया बकिंघम पैलेस। तो मैं यहाँ का पूरा ही व्लॉग आपको कवर करने वाला हूँ, जो बहुत ही मज़ा आने वाला है। वैसे यहाँ की ज़बरदस्त बात मुझे ये लगी कि यहाँ पे सारी ही जगह इतने सारे पेड़ है, मतलब एक अलग ही नज़ारा है, एक अलग ही मज़ा है। तो यहाँ से चल के हम आ गए बकिंघम पैलेस की ओर।
तो शानदार नज़ारा है यहाँ का। ये बकिंघम पैलेस है।
तो बकिंघम पैलेस पूरा घूमने के बाद यहाँ पे थोड़े ही आगे जाने के बाद हमें यहाँ मुझे पता चला कि यहाँ पे क्लॉक टावर भी यहाँ से नज़दीक चल के जा सकते हैं। तो मैं चल पड़ा क्लॉक टावर देखने।
ये रहा आपको सामने दिख रहा है, तो let's go. आपको इस सामने की तरफ का एक बार नज़ारा दिखा देता हूँ, बहुत ही ज़बरदस्त दिख रहा है यहाँ से।
आप ये बहुत ही ज़बरदस्त जगह है यहाँ की। ऐसा लग रहा है कि मतलब मैं बता नहीं सकता, वर्ड्स नहीं है मेरे पास इसको बताने के लिए। वो रही बिग बैंग, जल्दी से जाके वहाँ पर जाके एक फ़ोटो बस खिंचाना है। इतना ज़बरदस्त लग रहा है यहाँ का नज़ारा, I can not, मैं बोल नहीं पा रहा यार। क्लॉक टावर है और ये बिग बैंग। सो बिग बैंग जाने के बाद हम जा रहे हैं जल्दी से एयरपोर्ट पर। काफ़ी जल्दी जाना पड़ेगा अभी, वेदर बहुत अच्छा है।
तो London में बकिंघम पैलेस और क्लॉक टावर देखने के बाद अभी हम पहुंच गए London एयरपोर्ट पे, हैथ्रो में। और यहाँ से हम टर्मिनल ढूंढने वाले हैं। एक्चुअली मुझे नहीं पता कौन से टर्मिनल में जाना है, तो यहाँ पे बोर्ड पे मैं भी ढूंढने वाला हूँ। लाइक यहाँ पे ये फाइंड करना भी बहुत ही मुश्किल है क्योंकि यहाँ पे इतने सारे टर्मिनल्स हैं, मैं आपको बता नहीं सकता, आप आप सोच भी नहीं सकते इतने ज़्यादा यहाँ पे टर्मिनल्स हैं। लाइक यहाँ से वहाँ जाने का भी टाइम बहुत ही ज़्यादा होता है। लाइक मुझे मेट्रो से जाना पड़ता है दूसरे टर्मिनल में, जो मैंने आपको आगे बताया था। तो यहाँ से अभी थोड़ी देर में मैंने देख लिया यहाँ पे स्क्रीन पे मुझे अलग टर्मिनल पे जाना है, तो यहाँ से लिफ्ट से मैं ऊपर जाऊँगा। और और यहाँ की मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे एक चीज़ अलग है इंडिया से। यहाँ पे मैं बहुत सारी जगह गया, इतनी जगह घूमा, मेट्रो में गया, यहाँ पे कहीं पे पानी नहीं मिलता। मतलब ये मेरे लिए बहुत ही अलग था, अलग ही एक्सपीरियंस था, क्योंकि मैंने सोचा यार इतना बड़ा London है, यहाँ पे कहीं पे भी यार मतलब पानी भी, फाउंटेन्स भी नहीं है, ठीक है, जैसे हम इजीली जिसमें से पानी हम पी सकते हैं। तो मैंने एक अमेरिकन कपल से भी बात की, लाइक वो लोग भी बहुत प्यासे थे। मेट्रो में कहीं पे भी पानी शॉप भी नहीं थी, मतलब स्टोर भी नहीं है जहाँ से हम बाय कर सकें। तो वो थोड़ा डिसअपॉइंटिंग था यहाँ का।
फ्लाइट की तरफ जा रहे हैं, ऐसा कुछ दिख रहा है यहाँ से।